हलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका आपके चैनल एचस बैंकर के उपर तो सबसे पहले वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं एक चीज़ आपको बताना चाहता हूँ अगर आपके पास ऐसा कोई क्वाचन है आप चाहते हो मैं उसके उपर वीडियो बनाऊं तो आप वो गवाचन मुझे नीचे कमेंट बाक्स में लिएक के टाइप करके बैज सकते हो लेकिन दोस्तों आपको क्या पूरे का पूरा वैसे का वैसा टाइप करके बैजना जैसे के बुक में अवेलेवल है तो मैं उसके उपर वीडियो बनाके एक दो देन में वीडियो अपलोड कर दूँगा आप मेरे चैनल पे जाके वीडियो देख सकते हो आपको वीडियो का नोटिफिकेशन सीधा ही मिल जाएगा तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम यहां पर कोमेंट को पढ़ेंगे कोचने a certain amount of money is to be divided among P, Q and R in the ratio of 3, 5 and 7 if the amount received by R is 4000 more than the amount received by Q what will be the total amount received by P and Q P and Q का amount हमें पता करने इनके दोरा कितना रसीब किया गया इनका जितना भी इनों ने रसीब किया उसका ratio हमारे पास दे रखा है तो हम यहां पर माल लेते हैं कि जो ए के दोरा पी के दोरा रसीब किया गया ratio में 3, P का ratio 3 है तो हम 7 में उनके X लगा देते हैं क्योंकि यह तो ratio है ratio में कहीं पर इसी ratio में amount होगा जातो इनको 3 रपे, 5 रपे, 7 रपे मिले हैं जाँ फिर into 2 कर दो सभी को 6, 10 और 14 ऐसे मिले हैं इनको मतलब something into में है इनके, तो into में क्या है, X हम यहाँ पर X रख लेते हैं, फिर X की value पता कर लेंगे और फिर पता चल जाएगा कि इनको कितना amount मिला है, और हमें चाहिए P और Q का, P और Q का, प्लस कर देंगे दोनों का हमारा answer आजाएगा, तो इनको मिला है, Q को 5X और R को 7X ठीए, और जैसे इनने बोला, जो Q का है, R का है, वो Q से 4X जादा है, तो R का कितना 7X है, और Q का कितना 5X है, तो 5X में 4X एड़ कर देते हैं, यह बराबर है किसके? 7X के, Q में 4X एड़ कर देते हैं, वो बर बराबरे R के, तो क्यों 5X है, R 7X है, और 4000 यहां पे हमने एड़ कर देते हैं, तो यहां पे 2X बराबरे 4000 और X की वेलियो आजाती है, 2000, तो मैंने भी आपको बोला था, कि X की वेलियो हम पता कर लेंगे, तो X की वेलियो कितना है, 2000 आगी, तो P और क्यों का देखा न, P का कि 16,000 का अंसर आजाता है, बहुत ही सिंपल था, उमीदे समझा गया होगा, आपको वीडियो देखने के लिए धन्य वज्य हैं,